Hello everyone. Today we do the lesson Playing with Numbers, class 8 chapter 6. इस लेसन का आज हम इंट्रोडक्शन पार्ट करेंगे। इस लेसन को करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, कोई भी नंबर होता है उसकी फॉर्म होती है लिखने की, उसे हम बोलते हैं जनरल फॉर्म। जैसे टू डिजिट नंबर है इसमें फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन को हम ऐसे लिख सकते हैं five multiply by ten plus seven multiply by one, क्योंकि फाइव टेन की प्लेस वैल्यू है और सेवन वन प्लेस वैल्यू पे है। तो यह इसकी एक्सटेंडेड फॉर्म हो गई। और इसके बाद एक और एग्जांपल है एटी थ्री का। एटी थ्री में एट को टेन से और थ्री को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि थ्री की जो है थ्री जो है वन प्लेस वैल्यू पे है और एट की प्लेस वैल्यू टेन है। तो इन दोनों को देखकर हम कह सकते हैं कि इसको हम टू डिजिट की जनरल फॉर्म है टेन ए प्लस बी। जैसे फिफ्टी सेवन में फाइव ए और सेवन बी है, तो यहाँ पर ए आ गया, यहाँ पर बी आ गया, ऐसे ही इसमें ए बी। ये हमारी बन गई है two digit number form, two digit number form ten A plus B. ऐसे ही थ्री डिजिट नंबर ले लेते हैं एग्जाम्पल टू नाइन्टी थ्री, टू जो है हंड्रेड प्लेस पे है और नाइन टेन पे है और थ्री जो है वन पे है। और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू हंड्रेड नाइन्टी थ्री को two hundred plus ninety plus three, two hundred को लिख सकते हैं हम two multiply by hundred, ninety को लिख सकते हैं हम नाइन मल्टीप्लाई बाई टेन और थ्री को लिख सकते हैं थ्री मल्टीप्लाई बाई वन। तो इसकी जनरल फॉर्म होएगी hundred A plus ten B plus C. तो ये होती है हमारे पास general form of number, two digit number and three digit number. इसके बाद इस एक्सरसाइज में जो है इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। हमने जो है फाइंड करनी होगी value of letters. Value of letter में एक बात है कि इसकी वैल्यू जीरो से लेकर नाइन के बीच के डिजिट आएंगे, जीरो से लेकर नाइन के बीच में। जैसे फोर में क्या ऐड करें कि सिक्स आ जाए। मान लो क्वेश्चन है हमारे पास, फोर में क्या ऐड करें कि सिक्स आ जाए, तो फोर में हम वन करेंगे ऐड, जीरो करेंगे, फोर, वन करेंगे, फाइव, फोर में टू करेंगे सिक्स, यानी कि ए की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी टू।
Four plus two is equal to six. तो ए की वैल्यू हमारे पास ये आएगी। एक तो इस टाइप के क्वेश्चन आएँगे। अगला एग्जाम्पल ये है फोर ए नाइन्टी एट में इसका आंसर जो है, मान लो यहाँ पर है नाइन और यहाँ पर हमने बताना है कि इसमें क्या आएगा। जैसे एट में क्या ऐड करें कि नाइन बन जाए, सीधा दिख रहा है हमें। एट में अगर हम वन ऐड करते तो नाइन हो गया और नाइन प्लस फोर थर्टीन हो गया, तो यहाँ पे आ जाएगा four one nine eight nine. Okay, तो ए की वैल्यू हम क्या लिखेंगे वन, बी की वैल्यू हम क्या लिखेंगे ना थ्री और सी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी वन। एक अगला क्वेश्चन है, जैसे एक और एग्जांपल है, कोई भी टू डिजिट नंबर है उसको थ्री से मल्टीप्लाई करके ये आएगा, यानी कि इस अल्फ़ाबेट में जीरो से लेकर नाइन तक की वैल्यू रखेंगे बीच में। तो हम देखते हैं थ्री को किससे मल्टीप्लाई करें कि वही सेम नंबर है, जैसे थ्री जीरो जीरो, यानी कि थ्री को हमने जीरो से मल्टीप्लाई किया तो जीरो आ गया। और इसके बाद नेक्स्ट पार्ट पे आ जाते हैं, यहाँ पे ए है, यहाँ पे ए है, यानी कि इसको मल्टीप्लाई करके वही सेम नंबर आना चाहिए। जैसे थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। देखिए यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फिफ्टीन है, तो हमारे पास आंसर आ गया है। बी की वैल्यू हम क्या पुट करेंगे जीरो, और ए की वैल्यू हम क्या करेंगे फाइव पुट करेंगे इसमें। तो हमारे पास क्वेश्चन बनेगा five zero multiply three zero five one, तो यानी कि सी की वैल्यू हमारे पास आ गई वन। तो इस एक्सरसाइज में हम इस प्रकार के क्वेश्चन करेंगे। ये हमारे पास था introduction part of chapter sixteen. Okay, thank you.